सिवान बढ़रिया मुख्य मार के आकोपूर में इनोभा गारी ने एक मोटरसाइकिल में जबर्दस्थ होकर मार दिया जिससे मोटरसाइकिल पर सवार महिला की मोके पही मौत हो गई और बाइक चलक गंभी रूप से घायल हो गया जिसका इलाज सिवान सदर अस्पिताल में चल रहा है घटना सिवान के महादेवा उपी थना छेतर के आकोपूर की है वहीं अस्थानिये लोगों ने गारी और गारी चलक को पीछा कर पकड़ लिया और पुलिस को सुचना देकर पुलिस के हवाले कर दिया जिसके बाद चालक को पुलिस ने सदर अपस्ताल में मेडिकल जांच के लिए भेज दिया जहां जांच के दोरान चालक नसे की हालत में पाया गया आपको बता दे कि आको को निवासी चंदन कुमार अपने मा के साथ मोटरशाइकिल से सीवान के लिए किसी काम वश जा रहा था तबी पीछे से एक अईनुभा गारी ने ठोकर मार दिया जिसके बाद शुगांती देवी की मोके पही मौत हो गई और चंदन कुमार गंभी रूपशे घायल हो गए है जिसका इलाज सीवान सदर में चल रहा है फिलहाल सौग को लेकर अस्थानिय पुलिस ने पोस्माटम के लिए सदर अस्पतार लाई है तो दुसरी तरफ परिजन गाहों के लोगों दुआरा मौअबजे की मांग किया जा रहा है फिलहाल पुलिस पुरी परकिरिया में जुट गई है इस तरह की घटने में मौअबजे की परवधान है जो दिया जाएगा जो दो दो हुट ले जाएग से मिलेक्राइच के अगर आप के रुट सेटिया पार्फ दूमिक्राइच की अगे आपको सेट एट प्या अग़ीट यहाँ की भाद आपके पिया हुआ है कहां पर यह मामला है जो जान चाहिए तुस्टार कि पूश्टी है तर आप की पूश्टी है जान चाहिए तुन से तुन से ठीक